Hello there, Kevin sir back again. Standard twelfth में एक बहुत खूबसूरत पोएम है, aunt jennifer's tigers. ये पोएम एड्रियन राइक, इसको रिच बोलते हैं, बट that's Adrian Reich ने लिखी है। एंड एड्रियन राइक एक अमेरिकन पोएटिस थी। She was born in nineteen twenty nine, she passed away recently, मतलब couple of year, years ago. She actually was a lady who wrote about women empowerment. She wrote a lot about the contemporary life of a woman. अक्सर एक फीमेल को, आज तो नहीं कह सकते हैं, बट हाँ कुछ दशकों पहले सोसाइटी में डोमिनेशन के थ्रू रखा जाता था। It it is it is a fact and a sad fact कि सोसाइटी थोड़ी सी मेल डोमिनेटेड हो गई है, और वो मेल डोमिनेंस के कारण हम लोग ऑपोजिट जेंडर की फीलिंग्स, उनके थॉट्स, उनके एम्फसाइजेस को उतना समझ नहीं पाते हैं। aunt jennifer's tiger एक ऐसी पोएम है जिसमें हमारी पोएटिस ने एक मैरिड वुमेन के एक्सपीरियंसेस बताए हैं। What kind of horrific realities sometimes, not all the times, I'm not condemning the institution called marriage, but what kind of realities a married woman sometimes has to face, वो इस पोएम में बहुत क्लियरली बताया गया है। इस पोएम में कॉन्ट्रास्ट है, एक तरफ आंट जेनिफर को बहुत ही सैड, बहुत ही पेन बर्डन्ड लेडी बताया गया, लेकिन उनके थॉट्स को बहुत ही अलग तरीके से दिखाया गया है। So let us go ahead and have a look. Aunt Jennifer's tiger prance across a screen. Aunt Jennifer एक लेडी है जो क्रोशे, प्रोबेबली अगर आप में से कुछ लोगों को पता होगा कि क्रोशे क्या होता है तो आप समझ पाएंगे, एक तरीके का एक एक क्राफ्ट होता है, कपड़े पे आप बुन के डिजाइन, एम्ब्रॉयडरी सॉर्ट ऑफ अगर आप बनाते हैं तो that is the thing. तो आंट जेनिफर अभी फिलहाल यहाँ पर वो एम्ब्रॉयडरी के बारे में बता रहे हैं। वो उन्होंने कुछ टाइगर्स बनाए हैं उस क्लोथ पे। Aunt Jennifer's tigers prance across the screen, bright topaz denizens of world of a world of green. Now, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है राइमिंग स्कीम आ रही है, स्क्रीन ग्रीन। अब बताया गया है कि आंट जेनिफर के टाइगर ऐसे ब्राइट टोपाज कलर के, जो ब्राइट ऑरेंज कलर के टाइगर्स हैं, हल्के से ब्लैक स्ट्राइप्स भी है, वो दिख रहे हैं। एंड they are denizens, मतलब ये रहते डेन में है, सिटीजन्स में है, डेनिजन्स ऑफ ग्रीन मतलब फॉरेस्ट में रहने वाले टाइगर्स बिल्कुल प्रांस कर रहे हैं, दिख रहे हैं उस कपड़े के ऊपर। वो शायद बना रही है कुछ ऐसे टाइगर्स जो कि उस कपड़े पे दिख रहे हैं हरियाली में, घास में घूमते हुए। दोस्तों, टाइगर की प्रांसिंग के बारे में इस तरीके से बताया गया है कि एक टाइगर जब चलता है तो वो किसी से डरता नहीं है, उसकी चाल में वो शान होती है, that unravelling fact. तो आंट जेनिफर ने जो टाइगर बनाए हैं वो तो मैजेस्टिक वे में एक्ट कर रहे हैं। They do not fear the men beneath the tree, they pace in sleek chivalric certainty. In tigers को जो लोग पेड़ के नीचे छिप के प्रोबेबली इनको देख रहे हैं, उनसे कोई डर नहीं है। प्रोबेबली ये पेड़ के पीछे छिपे लोग कौन है? हंटर्स, जो छिप के हमला करते हैं, छिप के अटैक करते हैं। आप इस पोएम की अब उस थिंकिंग पे जाइए, एक मैरिड लेडी घर में कब क्या हो जाए, जिस जो कि बर्डन है। प्रोबेबली इस पोएम में थोड़ा सा डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में भी बताया गया है, तो कभी भी कुछ भी हो सकता है, ये एक थॉट दिया गया है। That is what is being explained over here. लेकिन ये टाइगर उसके ऑपोजिट में बिना किसी डर के, बिना किसी फियर के वहां पे प्रांस कर रहे हैं। Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool find even the ivory needle hard to pull. अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो फिर से आपको राइमिंग स्कीम दिखेगी, wool and pull. Aunt Jennifer की उंगलियां उस वक्त जो भी चीज कर रही थी, वो जो भी एक्टिविटी कर रही थी, उस समय उनकी उंगलियां कांप रही थी। मतलब वो लेडी डरी हुई, सहमी हुई है। हालांकि वो बना तो टाइगर्स रही है, लेकिन फिजिकली एंड मेंटली वो बहुत ही डरी हुई है, सहमी हुई है। वो किसी ऐसे थॉट में है कि वो अपने उस काम को भी ठीक से पूरा नहीं कर पा रही हैं। The massive weight of uncle's wedding band sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. Wedding band usually दोस्तों होता है the wedding ring, और आंट जेनिफर की वेडिंग रिंग एक लेडी के लिए मैरिज प्रोबेबली एक लिबरेशन होता है, एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होता है जहां वो उसे एंजॉय करेगी, एक ऐसी लाइफ होती है जिसे वो बहुत ज़्यादा You know emphasize करेगी, इमेंसिपेट करेगी। लेकिन यहाँ पर उसी का कॉन्ट्रास्ट बताया गया है। आज जो उनकी वेडिंग बैंड, जो शादी की अंगूठी उन्होंने उंगली में पहनी है, वो एक इतना बड़ा बर्डन है जो उनको बार बार याद दिलाता है कि मेरे ऊपर एक ऐसा हैवी सा बोझ है जिसे मैं कभी हटा नहीं सकती हूँ। Sits heavily upon Aunt Jennifer's hands. When Aunt is dead, her terrified hands will lie still, ringed with ordeals she was mastered by. लेकिन जिस दिन आंट जेनिफर की डेथ हो जाएगी और ये उसके फ्लटरिंग हैंड्स, कांपते हाथ थम जाएंगे, उस दिन भी ये वेडिंग रिंग का निशान उनके उंगलियों से जाएगा नहीं, उनके फिंगर से नहीं जाएगा, जो हमें बार बार याद दिलाता रहेगा कि शादीशुदा लाइफ में इन्होंने कितने दर्द सहे थे। The tigers in the panel that she made will go on prancing, proud and unafraid. लेकिन उसके कॉन्ट्रास्ट में जो टाइगर्स इन्होंने बनाए हैं वो तो प्रोबेबली अब फ्रेम बन जाएंगे और वो फ्री घूमते रहेंगे। भले ही आंट जेनिफर एक सैड लेडी थी, अपनी ज़िंदगी में उन्होंने सिर्फ पेन देखा था, एक लिबरेशन वाले इंस्टीट्यूशन में आने के बावजूद, मतलब वेडिंग is an institution में आने के बावजूद she went ahead and lived a very sad life and a very contrasting life that probably will be never forgotten. But उनके जो थॉट्स थे, उन थॉट्स में जो टाइगर्स उन्होंने बनाए थे, they will keep on roaming, just informing that how free and you know unafraid she wanted to live. Thank you so much. थोड़ा सा क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। Denizens और chivalric, how does denizens and chivalric add to our understanding of the tiger's attitude? Tiger का attitude कैसे बताया गया? Denizens, that means they live in forest. Chivalric, they're not scared of anything. So probably you can frame the answer in a way that denizens means living in forest, jungle. Life easy नहीं होती वहाँ, but still they are unafraid. Why do you think Aunt Jennifer's hands are fluttering through the, her wool in the second stanza? Why is she finding the needle so hard to pull? जैसा कि मैंने पोएम में ही एक्सप्लेन कर दिया है आपको that Aunt Jennifer was actually a sad person. She did not have a happy married life.
Probably वो कोई सा भी काम करते समय थोड़ा सा डरी हुई रहती थी कि अंकल पता नहीं क्या रिएक्ट करें। So that's why Aunt Jennifer, यहाँ पे भी बताया गया दोस्तों कि आंट जेनिफर जब वो एक्टिविटी कर रही थी तो भी उनको थोड़ा सा डर लग रहा था that how will be the outcome perceived by the second person, and that's why she was finding the needles hard to pull. What is suggested by the image massive weight of uncle's wedding band? That's what I have explained to you. Wedding band की image क्या बताई गई है? वो शादी का जो संबंध, जो रिश्ता है, जो कि वो रिंग से दिख रहा है, वो ये कोई हैप्पी मोमेंट्स नहीं याद दिला रहा है। It is all explaining the sad facts of her life. And of what or whom is Aunt Jennifer terrified with? The third stanza. Aunt Jennifer को किसका डर है दोस्तों? Obviously, she's terrified of the outcomes, the perseverance, uh, जिस तरीके से perceive करेंगे uncle, उसका डर है। What are the ordeals Aunt Jennifer is surrounded by? Why is it significant that poet uses the word ringed? What are the meaning of the word ringed in the poem? Ringed मतलब घिरे हुए। Ordeals probably जो domestic violence घर में रहती है। कुछ thoughts. Remember, यहाँ बच्चों की बात नहीं हो रही, यहाँ सिर्फ आंट जेनिफर की बात हो रही है। So that means she is suffering from some pain, some life, something wrong is going on. Why do you think Aunt Jennifer created animals that are so different from her own character? What might be the poet suggest? Po, uh, what might the poet be suggesting through this difference? Aunt Jennifer ने क्यों टाइगर्स बनाए? So friends, हमको एक चीज समझ में आएगी that unlike a lady जो कि एक मैरिड लाइफ में है, wedding is a beautiful institution for a women, but होता ये है दैट इस ब्यूटीफुल इंस्टीट्यूशन में वेडिंग के कारण Aunt Jennifer is not at all happy. She is actually going ahead and suffering from some pains, and इसीलिए वो वर्ड यहाँ पे बताया गया है कि उन्होंने टाइगर्स बनाए हैं जिनको कोई डर नहीं है। उन्होंने एक तरीके से कुछ ऐसे एनिमल्स बनाए हैं जो कि बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट इमेज के हैं, और इसीलिए उन्होंने सजेस्ट करा है, प्रोबेबली पोएट ये सजेस्ट करना चाह रहे हैं। Interpret the symbols found in the poem. देखिए सिंबल्स तो इसमें बहुत सारे बताए गए हैं। रिंग, ऑडील्स, रिंग जो है वो ऑडील्स के बारे में बताती है, जो दर्द है उनके उनके बारे में, जो बाउंडेशंस हैं, जो वेट है ऑन हर हैंड, जो प्रेशराइज्ड लाइफ है वो बताए गए हैं। टाइगर्स मतलब फ्री, शिवलरिक, कोई डर वाले नहीं दिखाए गए हैं। तो ऐसे कुछ सिंबल्स इस पोएम में दिए गए हैं। Do you sympathize with Aunt Jennifer? What is the attitude of the speaker towards Aunt Jennifer? देखिए यस डेफिनेटली इस पोएम के अंदर आंट जेनिफर के लिए एक सिंपैथी दिखी है। She actually is having certain pain in her life. और जो हमारे पोएट हैं, नरेटर जिसे कहते हैं, स्पीकर जिसे कहते हैं, she has a special soft corner for Aunt Jennifer. एक लेडी जिसने अपनी ज़िंदगी में दर्द देखा है, वो क्या चाहेगी? She will probably be looking forward for some beauty, some change in her life that is not going to come. So yes, I definitely sympathize with her. The narrator too has a tone that is sad. It's not monotonous, but yes, it is timid and sad. I hope now you have understood this poem. Still, if any doubts are there, do call. Bye-bye.